बिहार में समस्तीपुर में ऐसी शराब की दुकान कि जिसे सुनकर उन तमाम नेता जो शराबबंदी को सफल बताते हैं, उनके पाँव तले से ज़मीन खिसक जाएगा। आज इतना भयानक ये रिपोर्ट है कि बिहार सरकार सुनकर दंग रह जाएँगे। जिसने भी इस खबर को सुना, दांतों तले उंगली दबा लिया कि वाह, क्या बात है। ये घटना समस्तीपुर जिला के मुसफिल थाना क्षेत्र के छतौना गाँव का है। शराब बेचने वाले का हिम्मत तो देखिए। आपने ये सुना होगा कि पुलिस वाले शराब बेचने वाले को बंधक बनाकर यानी गिरफ़्तार करके जेल ले गए। लेकिन क्या आपने ये सुना है कि शराब माफिया पुलिस वाले को बंधक बना के और रख ले और बाकी पुलिस वाले को दौड़ा दौड़ा कर खदेर खदेर कर मार कर भगा दे, घायल कर दे। एक महिला पुलिस समेत पाँच पुलिस वाले की हालत खराब। असल में इस तरह की जो घटना घटती है, इसमें पुलिस की गलती होती है। पुलिस वाले के पास जो इन्फॉर्मेशन मिलता है, सही है, इन्फॉर्मेशन मिलना चाहिए, लेकिन सब जगह वही बात नहीं चलेगा कि शराब पिए हुए व्यक्ति को पकड़ लिए गरीब मजदूर को और उठाकर थाना ले आए, थाना से कोर्ट और कोर्ट से जेल। क्या समझते हैं आप? सब जगह वही चलेगा? पुलिस वाले को बहुत महँगा पड़ गया वहाँ पे रेड करना। कारण शराब माफिया। एक होटल में ये खबर मिली कि यहाँ पे अवैध शराब का धंधा होता है। होता है, सब जगह होता है। बिक रहा था, खुलेआम बिक रहा था वहाँ पे शराब। किसी की हिम्मत नहीं होती थी क्योंकि कमीशन मिलता था वहाँ से। और जब कमीशन मिलता है तो पुलिस वाले वहाँ पहुँच गए कैसे? इसी बात का तो नाराज़गी है। थाना से जो गए वो और होटल मालिक के बीच में विवाद हो गया और विवाद हुआ और इसी बीच किसी ने जाकर बगल के गाँव में बोल दिया। गाँव से इतने लोग उठकर आ गए कि पुलिस वाले को बंधक बना लिए, बाकी लोगों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा, उनको इलाज करवाना पड़ा। अब दुस्साहस देखिए यहाँ पे कि इनका नेटवर्क इतना सक्रिय है कि हिम्मत पुलिस वाले को खदेड़ दें। और ये वही पुलिस वाले हैं जो कभी एक लीटर, दो लीटर शराब के साथ पकड़े जाने वाले के ऊपर एफआईआर सौ, दो सौ लीटर का थोप कर जेल भेज देते हैं। पटना हाई कोर्ट ने क्या कहा था कि बिहार पुलिस क्या करती है? किसी एक लीटर शराब के साथ किसी व्यक्ति को अगर पकड़ लिया तो अपने आप को शेर समझती है कि हम बहुत बड़ा शेर हैं। लेकिन जब ऐसे माफियाओं के से पाला पड़ता है तो पुलिस वाले को भी याद आ जाता है कि पाला किससे पड़ा है। हालाँकि जैसे ये घटना घटी, ऊपर तक ये मामला पहुँचा और मुसफिल थाना और उत्पाद विभाग की टीम जल्दीबाजी कार्रवाई करते हुए न सिर्फ़ बंधक बनाए पुलिसकर्मी को सुरक्षित रिहा कराकर ले गए, बल्कि इस घटना में जो लोग शामिल थे उनको भी अरेस्ट करके ले गए। अब सवाल उठता है डीजीपी साहब के ऊपर कि क्या तैयारी है आपका? बिहार में शराब चालू करने का, शराब बंद करने का, लगाम लगाने का कैसी तैयारी है आपका? ये क्या हो रहा है? पुलिस वाले मार खा के आ रहे हैं। क्या ये पुलिस डिपार्टमेंट के लिए गर्व की बात है? अब क्या करेंगे आप? गिरफ़्तार करेंगे, उसके ऊपर एफआईआर करेंगे, उसे जेल भेजेंगे। इससे समस्या का समाधान नहीं होगा। समस्या का समाधान ये है कि जो भ्रष्ट पुलिस वाले हैं, जिस इलाका में शराब बिकता है, उस इलाके के पुलिस वाले जो बनाकर रखे हैं ना व्यवस्था, वही व्यवस्था चलेगा। दूसरा नया व्यवस्था चलने वाला नहीं है। ये बिहार है और इतना थित्थर हो चुके हैं यहाँ के अधिकारी कि किसी भी डिपार्टमेंट पे आप चले जाइए, सिर्फ़ पुलिस वाले नहीं, किसी भी डिपार्टमेंट में आप चले जाइए, एक से बढ़कर एक थित्थरई करने वाले अधिकारी आपको मिल जाएँगे। और उसी का परिणाम है ये ग्रामीणों का गुस्सा, ये उसी का परिणाम है। इससे पहले एक और घटना घटी थी। एक चौधरी जी जो ताड़ी बेचते थे, उसके घर में पुलिस वाले महीना में चार पाँच चक्कर लगाते थे। ये कह के कि आपके घर शराब बिकता है, आपके घर शराब बिकता है, लेकिन कभी शराब की एक बूंद नहीं पकड़ी गई।
गाँव वाले परेशान कि इस गाँव में शराब बिकता नहीं है और गाँव में बिकता है लेकिन गाँव से बाहर, लेकिन इस व्यक्ति के घर में नहीं बिकता है और इससे आप परेशान कर रहे हैं बार बार। और बात ये तब जाकर खुला, गुस्से में लोग तब हुए जब पुलिस वाले की तरफ़ से ये कहा जाता है, चौकीदार के द्वारा ये कहलाया जाता है। अब ये पुलिस वाले का रमामंज रजामंदी था या चौकीदार अपने मर्ज़ी से बोला कि अगर इन सबसे बचना चाहते हैं तो कुछ हुजूर को बाँध दीजिए महीने का। इसके बाद आप बेचते रहिए, ताड़ी बेचना है, शराब बेचना है, जो बेचना है। और जब ये बात सामने आया तो गाँव वाले उग्र हो गए कि जिसके घर में आप महीने में दो तीन बार आते हैं, कुछ नहीं मिलता है, उससे आप परेशान इसलिए कर रहे हैं कि आपको महीना बाँध दें। और ये कोई एक घटना नहीं है, ऐसे ही पुलिस वाले पूरा पुलिस डिपार्टमेंट को गमका कर रखे हुए हैं। बिहार यूँ ही बदनाम नहीं है, जितने भी पुलिस वाले हैं बिहार में, उनका सबसे पहले ध्यान इस ओर जाता है कि शराब बेचने वाला और पीने वाला सबसे ज़्यादा किस गाँव में है, किस इलाका में है, उसको पकड़ो, कमीशन बांधो। इस बात पे ज़्यादा ध्यान है आज। और इस बात पे ध्यान नहीं है कि कानून व्यवस्था कैसे ठीक ठाक रहे। अब देखिए, बिहार में ज़मीन सर्वे का काम चल रहा है। रिकॉर्ड रूम से, अंचल कार्यालय से जो दस्तावेज़ है ज़मीन से संबंधित गायब हो रहा है। ये गायब कौन कर रहा है? गायब करवाया कौन, किसके द्वारा किया जा रहा है? बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है ये। ये सब भू माफियाओं का काम है। दस्तावेज़ गायब कैसे हो जाएगा? तो बिहार पुलिस ईमानदारी से जिस दिन काम करने लगे, और अगर बिहार पुलिस को अपना सैलरी से नहीं चलता है पेट, तो सरकार से डिमांड करे। जनता उनके साथ है कि आप सैलरी बढ़ाइए। जब इनको पेट नहीं भरता है तो ये ऊपर की कमाई ढूंढते हैं, ईमानदारी कहाँ से लाएँगे? तो यही बात है कि बिहार में ये जो शराब पे कंट्रोल का मामला है, लगता नहीं है कि कंट्रोल होगा। और ऐसा भी नहीं लगता है कि बिहार में नए डीजीपी आए हैं तो वो अपने डिपार्टमेंट को ईमानदार कर लेंगे। कैसे करेंगे एक अकेला? कैसे करेंगे? पूरा बिहार कहा यह जा रहा है कि आर एस भट्टी जो बिहार से चले गए, वो तंग आ चुके थे, समझा कर थक गए, कार्रवाई कर कर के थक गए, कुछ नहीं हुआ। लोग थित्थर हैं, डिपार्टमेंट पूरा थित्थर हो चुका है।
लेकिन नए डीजीपी हैं, हम यही कहेंगे कि मौका मिलना चाहिए। हो सकता है जो किसी ने नहीं किया हो, वो आलोक राज साहब बिहार में करके दिखाएँ और कानून व्यवस्था में सुधार हो, हर जगह शांति का माहौल हो, ये सभी लोग चाहते हैं, क्योंकि बिहार में अब निवेश भी होने लगा है और माहौल अगर ठीक ठाक रहा तो बिहार के लोगों को बिहार में रोज़गार भी मिलना शुरू हो जाएगा और जब रोज़गार मिलना शुरू हो जाएगा तो अपराध में ऑटोमेटिक कमी आएगी। तो अब देखना ये है कि बिहार सरकार का क्या स्टैंड है, क्योंकि ये तो एग्जाम्पल है, एक ऐसे कई मामले बिहार में होते हैं जो सार्वजनिक नहीं हो पाता है, क्योंकि मीडिया वाले पहुंच नहीं पाते हैं, पुलिस वाले अपनी बेइज्जती बताना नहीं चाहते हैं और गांव वाले समझते हैं कि जो हो गया सो हो गया, अब इसे हाईलाइट करके खुद के गले में फंस फांसी क्यों डालना है। हाईलाइट करेंगे, गांव वाले के ऊपर एफआईआर होगा, कुछ लोग पकड़े जाएंगे। तो इस तरह की जो घटनाएं हैं ये यूं ही नहीं होता है, इसके पीछे कारण होता है। तो उम्मीद है ये रिपोर्ट आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। नमस्कार, जय हिंद, थैंक यू.